अब देखो शुरू करते हैं हम अपने इम्यूनोथेरेपी वाले पोर्शन से कि इम्यूनोथेरेपी में कौन-कौन से जो हैं, अ, चीजें यूज की जाती हैं, कौन-कौन सी टेक्नोलॉजी यूज की जाती है। तो पहला आते हैं हम एब्जाइम टेक्नोलॉजी में। एब्जाइम टेक्नोलॉजी में क्या करते हैं, एब्जाइम्स को यूज करते हैं कैंसर या एचआईवी को ट्रीट करने के लिए। अब ये एब्जाइम है क्या, तो नाम में दिख रहा है आपको कि एब्जाइम मतलब एंटीबॉडी। ए बी हम किसके लिए लिखते हैं, ए बी लिखते हैं एंटीबॉडी के लिए, एंटीबॉडी प्लस एंजाइम। ऐसे एंटीबॉडीज जिनके पास कैटालिटिक एक्टिविटी हो, एंजाइमेटिक एक्टिविटी, कैटालिटिक एक्टिविटी हो, उनको क्या बोलेंगे, एब्जाइम। हाँ, वेटेज वाइज मैं आपको एक वो चार्ट दे दूंगी कि आपको पता चल जाएगा कि सेक्शन क्या क्या है। तो अब शुरू कर रहे हैं। एब्जाइम क्या है, एब्जाइम एंटीबॉडी प्लस एंजाइम को हम बोल देते हैं शॉर्ट में एब्जाइम। ऐसे एंटीबॉडी जिनके पास कैटालिटिक एक्टिविटी हो उनको हम क्या बोलेंगे, एंजाइम। तो बेसिकली ये होते क्या हैं, ऐसे एंटीबॉडी होते हैं जो कि कैटालिटिक एक्टिविटी शो करते हैं। और ये कैटालिटिक एक्टिविटी क्या क्या कैटेलाइज करता है, एक पर्टिकुलर जो टारगेट मॉलिक्यूल हो आपका, चाहे वो एचआईवी के केस में देख लो या कैंसर केस में, कुछ एक टारगेट मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनका डिस्ट्रक्शन को ये क्या करते हैं, कैटालाइज करते हैं। अब अगर मैं बोलूं इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो इसका स्ट्रक्चर होता है ये कॉमन एंटीबॉडी, एंटीबॉडी ही तो है, एब्जाइम क्या है, एंटीबॉडी ही है। इसमें एक होता है एब्जाइम डोमेन, जिसमें क्या होता है, एंजाइम जो है वो लिंक होता है, और उसके बाद ये, ये एपिटोप वाली साइड जो होती है वो एंटीजन बाइंडिंग साइट, ये एंटीजन को रिकॉग्नाइज करती है और उससे बाइंड करती है। अब ये क्यों जरूरी होता है, कैसे जरूरी होता है, कैसे काम करता है? बेसिकली एब्जाइम्स में क्या होता है, यहाँ पे मोनोक्लोनल एंटीबॉडी को जब हम एब्जाइम टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो एब्जाइम टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो एब्जाइम इंजीनियर्ड किए जाते हैं। रिसर्च चल, बहुत सारा रिसर्च करते हैं कैंसर पे, एचआईवी पे, और फिर कैंसर और एचआईवी सेल्स को टारगेट करके, टारगेट करने के लिए ये क्या करते हैं, पर्टिकुलर मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज डिजाइन करते हैं, उनके साथ एक एंजाइमेटिक, अ, जो है एसोसिएशन किया जाता है और एब्जाइम डिजाइन किए जाते हैं, एब्जाइम इंजीनियर, इंजीनियर्ड मॉलिक्यूल बनाए जाते हैं। तो कैंसर ट्रीटमेंट के केस में क्या होता है, आपको मालूम है कि कैंसर में क्या है कि जो भी ड्रग दिया जाता है वो नॉर्मल सेल और कैंसर सेल में, अ, एक पर्टिकुलर डिस, अ, आइडेंटिफाई नहीं कर पाता है किसको किल करना है। तो नॉर्मल सेल भी साथ साथ में क्या होते हैं, भुगत रहे होते हैं उस ड्रग का जो भी परिणाम होता है, जो भी क्या होता है कि साइड इफेक्ट्स होते हैं वो नॉर्मल सेल पे भी आते हैं। आप देखे होंगे, बहुत सुना होगा कि कैंसर ट्रीटमेंट की जो दवाइयाँ होती हैं उससे बाल झड़ रहे हैं या स्किन पे कोई दिक्कत आ रही है। तो मतलब ये क्या है कि नॉर्मल सेल भी उसके साथ साथ अफेक्ट हो रहे हैं। कैंसर सेल तो डेड हो ही रहे हैं उसके साथ, उस दवा के साथ साथ, लेकिन नॉर्मल सेल भी इक्वली अफेक्ट हो रहे हैं। तो एब्जाइम जब डिजाइन करते हैं तो इस तरह से डिजाइन करते हैं कि वो जो एंटीबॉडीज हैं, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज हैं, वो पर्टिकुलरली जाके उस पर्टिकुलर कैंसर सेल पे ही अटैच हों। कैंसर केस में या ट्यूमर के केस में उस पर्टिकुलर ट्यूमर सेल पे ही, उसके सरफेस पे जाके ही अटैच हो। ठीक, अब ये एंटीबॉडी का पोर्शन तो ये हो जाएगा कि वो उस सेल पे ही जाके अटैच होंगे। अब एंजाइम क्यों, एंजाइम जो अटैच होता है उसका क्या काम होता है? अब देखो इसमें यहाँ पे जो ड्रग दिया जाता है, जो ड्रग एसोसिएट किया जाता है कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए, वो उसको यहाँ पे एंजाइम के साथ अटैच कर दिया जाता है। अब एंजाइम का क्या काम होता है? प्रोड्रग जो दिया जाता है प्रोड्रग के फॉर्म में दिया जाता है। मतलब प्रोड्रग ऐसा ड्रग जिसकी टॉक्सिसिटी क्या हो, लो टॉक्सिसिटी हो और इनएक्टिव हो। मतलब जब तक कि वो अपने पर्टिकुलर कैंसर सेल या ट्यूमर सेल तक नहीं पहुंचे, जब तक वो अपने कैंसर सेल और ट्यूमर सेल तक नहीं पहुंचे तब तक उसकी टॉक्सिसिटी क्या हो, सेल के लिए लो हो और इनएक्टिव फॉर्म में हो। तो लो होगा, इनएक्टिव फॉर्म में होगा, तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्रो ड्रग बोलते हैं। मतलब अभी वो ड्रग नहीं बना है, अभी वो थेरेपी के लिए तैयार नहीं हुआ है, वो प्रो ड्रग फॉर्म में है जिसकी टॉक्सिसिटी क्या है, लो है और इनएक्टिव है। जब तक वो बाइंड नहीं होगा कैंसर सेल से तब तक ये एक्टिव नहीं होगा। ठीक, तो अभी ये प्रो ड्रग फॉर्म में है। जैसे ही मोनोक्लोनल एंटीबॉडी जाके किसी कैंसर सेल से अटैच होता है, ट्यूमर सेल से अटैच होता है, पर्टिकुलर रिसेप्टर से जाके अटैच होता है, तो एपिटोप से अटैच होता है, तो क्या होता है कि ये प्रोड्रग जो है वो एब्जाइम, क्योंकि इसके पास क्या है, एक एंजाइमेटिक यूनिट है, वो क्या करता है, प्रोडक्ट को कन्वर्ट कर देता है एक्टिव ड्रग में। अब ये एक्टिव ड्रग क्या होता है, एक्टिव ड्रग जो होता है हाईली टॉक्सिक होगा, हाईली टॉक्सिक होगा और ट्यूमर सेल के लिए क्या, सेल डेथ का कॉज करेगा।
समझ रहे हो, बात समझ में आ रही है? प्रोड्रग कन्वर्ट हो रहा है एक्टिव ड्रग में। प्रोड्रग क्या था? लो टॉक्सिसिटी था, और एक्टिव ड्रग क्या है? हाईली टॉक्सिक है। अब हाईली टॉक्सिक है तो ये सेल डेथ कॉज कर रहा है, इतना समझ में आ गया। और ये एक्टिव फॉर्म में है, एक्टिव ड्रग क्या है? एक्टिव फॉर्म में है। प्रोड्रग किस फॉर्म में था? इनएक्टिव फॉर्म में था। तो अब प्रोड्रग एक्टिव ड्रग क्यों, क्यों कर रहे हैं हम? प्रोड्रग को एक्टिव ड्रग एंजाइम के थ्रू ही कन्वर्ट कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जो नॉर्मल सेल है, नॉर्मल सेल इंटैक्ट रहे, ड्रग के इफेक्ट से नॉर्मल सेल जो है वो इंटैक्ट रहे, उनको कोई फर्क नहीं पड़े। सिर्फ फर्क किसको पड़े? Cancer cell. कैंसर सेल को आइडेंटिफाई कौन कर रहा है? Antibody portion. Antibody portion cancer cell को आइडेंटिफाई करके अटैच हो रहा है एक पर्टिकुलर एपिटोप पे, और उसके साथ जो ये एंजाइम वाला पोर्शन है वो क्या कर रहा है? प्रोड्रग को एक्टिव ड्रग में कन्वर्ट कर रहा है। समझ रहे हो? फिर से एक बार समझ लो, ये क्या है? ये आपका, ये आपका हमारा हो गया ट्यूमर सेल, ठीक। ट्यूमर सेल मेम्ब्रेन हो गया, इसके पास एपिटोप होंगे, ठीक, एपिटोप होंगे। इस एपिटोप के लिए पर्टिकुलरली डिजाइन किया गया है मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, जो उसी पर्टिकुलर एपिटोप को आइडेंटिफाई करके उससे क्या होंगे? अटैच होंगे। तो ये हमारे एंटीबॉडी का काम क्या हो जाएगा? इस एंटीबॉडी का काम हो जाएगा but highly specific, highly specific cell recognition. समझ रहे हो? बहुत स्पेसिफिसिटी के साथ ये ट्यूमर सेल को रिकॉग्नाइज करेगा, एकदम तगड़ी स्पेसिफिसिटी, बिल्कुल गलती नहीं करना है, कोई भी नॉर्मल सेल पे अटैच नहीं होना है। अब जैसे ही ये अटैच होता है, ये बाइंडिंग हो जाती है, एपिटोप बाइंडिंग हो जाती है एंटीबॉडी से, तो वैसे ही ये जो इसका एंजाइम पोर्शन होता है, एंजाइम पोर्शन होता है, वो क्या करता है? प्रो ड्रग को ड्रग में कन्वर्ट कर देता है। अब हम प्रो ड्रग क्यों दे रहे हैं? प्रो ड्रग इसलिए दे रहे हैं ताकि वो लो टॉक्सिसिटी रहे, अदर नॉर्मल सेल पे उनका कोई इफेक्ट नहीं हो। जब वो बाइंड करे, एंजाइम एक्टिवेट हो, तभी एंजाइम इसको किसमें कन्वर्ट करे? ड्रग में, ठीक। कैटलाइज करता है प्रो ड्रग का कन्वर्जन किसमें? ड्रग में, एक्टिव ड्रग में। अब ये एक्टिव ड्रग हाईली टॉक्सिक है, हाईली टॉक्सिक है तो ये क्या कॉज करेगा? इस पर्टिकुलर सेल का सेल डेथ जो है वो कॉज करेगा, जिससे ये, अ, एंटीबॉडी अटैच हुई है उसका क्या कॉज करेगा? सेल डेथ कॉज करेगा। मोनोक्लोनल एंटीबॉडी एब्जाइम नहीं है, एब्जाइम वो है जो एंटीबॉडी के साथ एंटी एंजाइमेटिक एक्टिविटी रखता है। यहाँ पे हम कीमोथेरेपी या जब भी बात करते हैं कैंसर या एचआईवी की, तो पर्टिकुलर सेल को आइडेंटिफाई करने के लिए कि सेल रिकॉग्निशन में कोई गड़बड़ी नहीं हो, सेल आइडेंटिफिकेशन में कोई गड़बड़ी नहीं हो, स्पेसिफिक बाइंडिंग हो ट्यूमर सेल पे या एचआईवी सेल पे, तो हम यूज करते हैं मोनोक्लोनल एंटीबॉडी वहां पे। अदरवाइज ये कोई भी एंटीबॉडी हो सकते हैं। ठीक, यहाँ पे हम कैंसर के केस में पढ़ रहे हैं तो इसलिए हम बोल रहे हैं कैंसर केस में पढ़ रहे हैं तो हम बोल रहे हैं कि ये मोनोक्लोनल एंटीबॉडी जो कि स्पेसिफिक रिकॉग्निशन रखता है ट्यूमर सेल के लिए, तो ट्यूमर सेल पे जाके स्पेसिफिकली बाइंड होगा। तो यहाँ पे दो चीजें हैं, पहला है बाइंडिंग, ठीक, बाइंडिंग का काम कौन कर रहा है, एंटीबॉडी कर रहा है, वो स्पेसिफिक बाइंडिंग कर रहा है। अब एब्जाइम पार्ट क्या कर रहा है, एंजाइम पार्ट क्या कर रहा है, प्रोड्रग को ड्रग में, एक्टिव ड्रग में कन्वर्ट कर रहा है। प्रोड्रग लो टॉक्सिसिटी है, मतलब कि अगर ये गलती से कहीं इधर उधर निकल गया, ठीक, ये वाला पोर्शन कहीं इधर उधर नॉर्मल सेल पे जाके निकल गया, तो ये प्रोड्रग जो है वहां पे ज्यादा हार्म जो है वो कॉज नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे बाइंडिंग नहीं होगी, ये कन्वर्जन प्रोडक्ट का एक्टिव ड्रग में नहीं होगा, तो ज्यादा हार्मफुल कंडीशन नहीं आएगी, ठीक, साइड इफेक्ट्स नहीं आएंगे, ट्रीटमेंट के साइड इफेक्ट्स नहीं आएंगे। जबकि अगर बाइंडिंग सही हो गई, कैंसर सेल्स पे जाके एग्जैक्ट बाइंड हो गए हैं अपने प्लेस पे, अपने एपिटोप पे, फिर क्या होगा, ये एंजाइम पोर्शन प्रोडक्ट को ड्रग में, जो कि हाईली टॉक्सिक होगा, कन्वर्ट करेगा। उसके बाद क्या होगा, ट्यूमर सेल का डेथ होगा। अब बताओ, ये इसमें कोई डाउट है? ये समझ में आ गया सबको कि एब्जाइम का मैकेनिज्म कैसे है, कैसे है कि एब्जाइम का एंजाइम पोर्शन प्रोड्रग को एक्टिव ड्रग में कन्वर्ट कर रहा है, और ये प्रोड्रग क्या है, इनएक्टिव है, लो टॉक्सिसिटी का है। एक्टिव ड्रग जो है हाईली टॉक्सिसिटी रखता है और कैंसर सेल या ट्यूमर सेल की सेल डेथ कॉज करता है। ठीक, तो सबको ये एब्जाइम क्लियर हो गया। अब हम पढ़ेंगे इम्यूनोटॉक्सिन के बारे में। ठीक, तो इम्यूनोटॉक्सिन क्या होते हैं? इम्यूनोटॉक्सिन दो चीजों से मिलके बना होता है। एक होता है बाइंडिंग डोमेन, जिसपे टॉक्सिन बाइंड होता है, तो पहला ये डोमेन जो है वो टॉक्सिन होगा। ये टॉक्सिन कुछ भी हो सकता है, किसी बैक्टीरिया से डेराइव टॉक्सिन हो सकता है, जैसे डिप्थीरिया टॉक्सिन, टिटेनस टॉक्सिन, कुछ भी हो सकता है। बैक्टीरिया से डेराइव टॉक्सिन हो सकता है या प्लांट डेराइव टॉक्सिन हो सकता है, किसी भी तरह का एक टॉक्सिन मॉलिक्यूल होता है। ठीक, दूसरा होता है बाइंडिंग डोमेन, जो टॉक्सिन को बाइंड करके रखता है अपने आप से, उसको हम बोलते हैं बाइंडिंग डोमेन। अब ये बाइंडिंग डोमेन नेचुरल लीजेंड्स भी हो सकते हैं, जैसे हमारा क्या हो गया, ग्रोथ फैक्टर हो गए, सरफेस रिसेप्टर हो गए, कोई एंटीबॉडी भी हो सकता है या फिर कोई रिकॉम्बिनेंट डेरिवेटिव प्रोडक्ट्स भी हो सकते हैं। तो ये समझ में आया इम्यूनोटॉक्सिन, नाम में ही है इम्यूनोटॉक्सिन, इम्यूनो इम्यूनोजेनिसिटी, अ, क्रिएट करने के लिए ये जो टॉक्सिन जो है टॉक्सिन प्रोटीन डोमेन ऐड किया जाता है किसी एक मॉलिक्यूल में, चाहे वो ग्रोथ फैक्टर हो, सरफेस फैक्टर हो, एंटीबॉडी भी हो सकते हैं। और ये टॉक्सिन जो होता है वो जनरली कहाँ से डेराइव होता है, या तो बैक्टीरिया से डेराइव होगा या प्लांट सोर्स से डेराइव होगा, ये क-, किसी भी सोर्स से, नेचुरल सोर्स से डेराइव, अ, टॉक्सिन जो हैं हो सकते हैं। अब देखो इनमें होता क्या है, सपोज कि अगर ये बाइंडिंग डोमेन हमने कोई एंटीबॉडी ले लिया, ठीक, बाइंडिंग डोमेन हमने कोई एंटीबॉडी ले लिया, तो ये हमारा एंटीबॉडी हो गया, एंटीबॉडी हो गया, उससे क्या होगा, एक लिंकर मॉलिक्यूल अटैच होगा। लिंकर क्या होगा, जो टॉक्सिन और बाइंडिंग डोमेन को लिंक करेगा, तो वो लिंकर मॉलिक्यूल हो गया। और ये रेड वाला पोर्शन जो होता है वो टॉक्सिन का होता है। सपोज अगर ये डिप्थीरिया टॉक्सिन है तो ये क्या, हाँ, ये डिप्थीरिया टॉक्सिन को हमने यहाँ पे अटैच कर दिया। तो इम्यूनोटॉक्सिन क्या है, एक बाइंडिंग डोमेन होगा, दूसरा क्या होगा, टॉक्सिन मॉलिक्यूल होगा। फिर से देख लो, यहाँ पे क्या है, टॉक्सिन मॉलिक्यूल है, किससे डेराइव हो सकता है ये टॉक्सिन मॉलिक्यूल, प्लांट से हो सकता है, प्लांट से सिक्रेटेड कोई टॉक्सिन हो सकता है, या बैक्टीरिया का कोई एक्सोटॉक्सिन हो सकता है, या फिर फंगल सोर्स से कोई टॉक्सिन हो सकता है। मतलब किसी भी सोर्स से निकाला हुआ एक टॉक्सिन जो है वो यहाँ पे होता है। इसके बाद क्या होता है, टॉक्सिन है, इसको हम एक टारगेटिंग मॉलिक्यूल से लिंक करते हैं। तो ये वाला पोर्शन जो है वो लिंकर पोर्शन बोलते हैं, क्योंकि ये लिंक कर रहा है टॉक्सिन को एक टारगेटिंग मॉलिक्यूल से, क्या कर रहा है, लिंक कर रहा है, टॉक्सिन को एक टारगेटिंग मॉलिक्यूल से लिंक कर रहा है, तो ये पोर्शन क्या बोलेंगे हम, लिंकर पोर्शन। अब ये टारगेटिंग मॉलिक्यूल क्या क्या हो सकते हैं, टॉक्सिन का तो हमने देख लिया कि प्लांट सोर्स से निकला हुआ टॉक्सिन हो सकता है, बैक्टीरियल सोर्स से निकला हुआ टॉक्सिन हो सकता है, फंगल सोर्स से निकला हुआ टॉक्सिन हो सकता है। लेकिन अब ये टारगेटिंग मॉलिक्यूल क्या क्या हो सकते हैं, तो हमने पहले ही देखा कि सरफेस रिसेप्टर हो सकते हैं, एंटीबॉडीज हो सकते हैं, ग्रोथ फैक्टर्स हो सकते हैं, साइटोकाइंस हो सकते हैं। तो ये हो गए आपके टारगेटिंग मॉलिक्यूल कि एंटीबॉडी से कोई टॉक्सिन ऐड कर दो तो इम्यूनोटॉक्सिन हो गया, ग्रोथ, अ, फैक्टर से कोई टॉक्सिन ऐड कर दो तो ग्रोथ, अ, फिर भी इम्यूनोटॉक्सिन हो गया, साइटोकाइन से कोई टॉक्सिन ऐड कर दो तो फिर ये क्या बन गए, इम्यूनोटॉक्सिन बन गए। अभी आप बोलोगे कि क्या जरूरत है इम्यूनोटॉक्सिन बनाने की, ठीक, तो क्या जरूरत है इम्यूनोटॉक्सिन बनाने की? ठीक, तो इम्यूनोटॉक्सिन जैसे हो सकता है कोई पैथोजन हो आपकी बॉडी के अंदर और आप पर्टिकुलरली उसका सेल डेथ चाहते हो कि ये, अ, जो है टारगेट हो जाए और किल हो जाए। ठीक, तो उसके लिए आप क्या करोगे, उसके लिए क्या किया जाता है, इम्यूनोटॉक्सिन प्रिपेयर किया जाता है, इम्यूनोटॉक्सिन प्रिपेयर किया जाता है। या फिर कैंसर सेल्स का ही एग्जांपल ले लो कि अगर आप कैंसर सेल्स की डेथ चाहते हो पर्टिकुलरली तो भी इम्यूनोटॉक्सिन काम आ सकते हैं। तो आप एक टारगेट मॉलिक्यूल लोगे, उसके साथ इम्यूनोटॉक्सिन ऐड करोगे, तो जनरली ये पैथोजेंस के लिए यूज किया जाता है। अब क्या इम्यूनोटॉक्सिन में ये सबसे पहले क्या होगा, इन्फेक्टेड सेल से, जो भी इन्फेक्टेड सेल होगा उससे बाइंड करेगा। आपको मालूम है सेल पे एपिटोप होंगे ही होंगे। अगर ये एंटीबॉडी है, ये एंटीबॉडी है तो ये एपिटोप से जाके बाइंड करेगी, बाइंड करेगी, इसके साथ टॉक्सिन भी अटैच्ड है। अब जब ये बाइंड करती है तो सेम जैसे बैक्टीरिया का मैंने बताया था ना इन्वेजन, कि इन्वेजन कैसे होता है, अंदर, अ, एंडोसाइटोसिस हो जाती है या फैगोसाइटोसिस हो जाती है, सेम मैनर में, सेम मैनर में इम्यूनोटॉक्सिन क्या हो जाते हैं, एंडोसाइटोज्ड हो जाते हैं। तो जब ये एक बार एंडोसाइटोज्ड हो गए तो ये एंडोसोम या फैगोसोम जो है उसके अंदर है या लाइसोसोम्स के अंदर है। अब क्या होगा कि ये टॉक्सिन रिलीज हो जाते हैं। तो सपोज अगर ये डिप्थीरिया टॉक्सिन हमने अटैच किया था यहाँ पे, अगर ये डिप्थीरिया टॉक्सिन अटैच किया है इसमें, तो डिप्थीरिया टॉक्सिन रिलीज हो गया अब लाइसोसोम के बाहर। अब क्या होगा, डिप्थीरिया टॉक्सिन किस पे, आ, किस पे काम करता है, कौन सा फैक्टर होता है जिसको वो इनहिबिट करता है, जल्दी बताओ। हाँ, प्रोड्रग और एंजाइम लैब में इंजीनियर किए जाते हैं। E F two, E F two सुना था जब हम होस्ट पैथोजन इंटरेक्शन पढ़ रहे थे तो मैंने क्या बताया था कि डिप्थीरिया टॉक्सिन किसको इनहिबिट करते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस को। और प्रोटीन सिंथेसिस के, अ, रुक जाता है तो सेल डेथ हो जाती है, लेकिन प्रोटीन सिंथेसिस रोकने के लिए ये डिप्थीरिया टॉक्सिन किसको इनहिबिट करते हैं, यस, इलोंगेशन फैक्टर 2 को इनहिबिट करते हैं। अब सोचो कि ये डिप्थीरिया टॉक्सिन था, अब टॉक्सिन रिलीज हो गया तो ये किसको इनहिबिट करेगा, सेल के अंदर किसको इनहिबिट करेगा, E F two elongation factor 2 को इनहिबिट करेगा। अल्टीमेटली उस टारगेट सेल के का क्या हो जाएगा, प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिट हो जाएगा, और फिर वो प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिट होने के बाद क्या होगा, सेल डेथ कॉज होगा। ठीक, तो इस तरह से इम्यूनोटॉक्सिन किसी भी पैथोजन के अगेंस्ट यूज किए जाते हैं।
ये समझ में आ गया? फिर से एक बार इसका मैकेनिज्म पढ़ लेते हैं। इम्यूनोटॉक्सिन क्या है, इसके पास एक ग्रीन टॉक्सिन पोर्शन है, ये एक एंटीबॉडी टारगेट, टारगेट एंटीबॉडी के साथ क्या किया गया है, लिंक किया गया है, है ना। अब ये अपने पर्टिकुलर एपिटोप को आइडेंटिफाई करेगा ये एंटीबॉडी जाके। अब जिस सेल पे ये अटैच हुए हैं वहां पे ये क्या हो जाएंगे, फैगोसाइटोज्ड हो जाएंगे या एंडोसाइटोज्ड हो जाएंगे। अब फिर उसके बाद लाइसोसोम से इनकी रिलीज होगी, रिलीज होगी तो टॉक्सिन क्या हो जाएगा, फ्री हो जाएगा। किससे फ्री हो जाएगा, जिससे लिंक था, पर पहले जिससे लिंक था उससे फ्री हो गया। एंटीबॉडी है तो एंटीबॉडी से फ्री हो जाएगा, साइटोकाइन है तो साइटोकाइन से फ्री होके अलग हो जाएगा, डिटैच हो जाएगा। पर्टिकुलरली क्या होगा, डिटैच हो जाएगा। तो टॉक्सिन डिटैच हो गया और उसके बाद वापस क्या, साइटोप्लाज्म में आ गया, साइटोप्लाज्म में आ गया। उसके बाद ये किसको अफेक्ट करेगा, अगर ये डिप्थीरिया टॉक्सिन है तो ई एफ टू को अफेक्ट करेगा, है ना। तो इलोंगेशन फैक्टर टू को क्या किया, इनहिबिट किया और अल्टीमेटली प्रोटीन सिंथेसिस रोक के क्या कॉज कर दिया, क्या कॉज किया, सेल डेथ कॉज कर दिया। तो ये इम्यूनोटॉक्सिन समझ में आ गया आपको, कैसे इनका मैकेनिज्म है, कैसे काम करते हैं। अब तीसरा जो है वो है एडीसी, वो क्या है, एंटीबॉडी ड्रग कॉन्जुगेट, ठीक। तो यहाँ पे क्या किया जाता है, नाम में है एंटीबॉडी ड्रग कॉन्जुगेट, कॉन्जुगेट मतलब एसोसिएट हुए हैं, कॉन्जुगेट हुए हैं आपस में। तो होता क्या है कि किसी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी को लेते हैं। क्यों लेते हैं हमेशा मोनोक्लोनल एंटीबॉडी को, उसके स्पेसिफिसिटी की वजह से लिया जाता है। क्यों? क्योंकि वो किसी एक पर्टिकुलर एक टाइप के एपिटोप को आइडेंटिफाई करता है और उसी पे जाके बाइंड होता है और बहुत हाई एफिनिटी के साथ बाइंड होता है। तो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी लिया, ड्रग के नाम पे क्या लिया, कोई साइटोटॉक्सिक पोटेंशियल ड्रग लिया, ठीक। अब ये भी क्या होता है, कैंसर या एचआईवी के ट्रीटमेंट में इनको भी लिया जाता है, सेम मैनर पे काम करते हैं ये भी। अब क्या होता है कि आपने एक मोनोक्लोनल एंटीबॉडी लिया, एक लिंकर मॉलिक्यूल लिया, लिंकर मॉलिक्यूल मतलब जो कि ड्रग और एंटीबॉडी को आपस में कॉन्जुगेट बनाने में हेल्प करे, ठीक।
अटैच करने में हेल्प करे। तो लिंकर ये कोई भी बाइंडिंग एजेंट हो सकता है। अब एंटीबॉडी जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी है उस पर कोई अटैचमेंट साइट होगा, उस अटैचमेंट साइट से ये बाइंडिंग साइट जुड़ेगी, बाइंडिंग एजेंट जुड़ेगा, और उस बाइंडिंग एजेंट के साथ कौन जुड़ेगा, पेलोड बोलते हैं। जो भी ये ड्रग होता है, साइटोटॉक्सिक पोटेंशियल ड्रग होता है, इसको हम बोलते हैं पेलोड। तो ये एंटीबॉडी से जाके ये पेलोड जो है अटैच हो जाता है, ठीक। अब इसका मैकेनिज्म भी ऑलमोस्ट सिमिलर है जैसे इम्यूनोटॉक्सिन जो है वो काम करते हैं। सिमिलर मैनर में क्यों, इसके पास क्या है, पेलोड है, ठीक, एंटीबॉडी से अटैच्ड है, मतलब इसका ड्रग जो है एंटीबॉडी से लिंक है। अब क्या होता है, ये पर्टिकुलर एपिटोप को आइडेंटिफाई करके अटैच होगा, फिर इसको कहाँ लाया जाएगा, एंडोसाइटोस करके लाइसोसोम के अंदर लाया जाएगा। लाइसोसोम के अंदर आने के बाद क्या होगा, लाइसोसोमल वॉल का डिग्रेडेशन होगा। डिग्रेडेशन के बाद क्या होगा, जो भी टॉक्सिन था, जैसे वहां पे इम्यूनोटॉक्सिन में टॉक्सिन्स थे, यहाँ पे ड्रग रिलीज हो जाएगा। जो भी हमें ड्रग डिलीवर करना है कैंसर सेल को किल करने के लिए, तो वो ड्रग क्या होगा, वो रिलीज हो जाएगा। जब ये ड्रग रिलीज हो जाएगा तो फाइनली ये क्या कॉज करेगा, उस ट्यूमर सेल या कैंसर सेल की डेथ कॉज करेगा। तो ये चीज समझ में आ गई कि एंटीबॉडी ड्रग कॉन्जुगेट क्या होते हैं। एंटीबॉडी ड्रग कॉन्जुगेट समझ में आ गया। अब कुछ नाम एंटीबॉडी ड्रग कॉन्जुगेट की बात कर रहे हैं तो उसमें क्या मोनोक्लोनल एंटीबॉडी अटैच होगी, तो इसलिए इनके नाम में मैब जरूर मिलेगा। MAB stand for monoclonal antibody, जैसे यहाँ पे ये मैब, ठीक। अब इसके साथ जो लोड है दवा, उसकी नाम, उसका नाम क्या है, वेडोटिन। तो इस तरह से कुछ जो है एडीसीज हैं जिनके नाम क्या है, पहला जो है वो एडोरासुजुमैब, एडोरासुजुमैब है। ये किसको टारगेट करता है, किसको टारगेट करता है, H E R two plus targeting conjugate को टारगेट करता है। और क्या इनिबिट करता है, माइक्रोट्यूब्यूल की असेंबली जो है उसको इनिबिट करके साइटोटॉक्सिसिटी क्रिएट करता है। समझ कि माइक्रोट्यूब्यूल को इनिबिट करके फाइनली अल्टीमेटली ये क्या कॉज कर रहा है, सेल डेथ कॉज कर रहा है। ये सारे ड्रग जो हैं वो कीमोथेरेपी के लिए। दूसरा है ब्रेंटुक्सिमैब, ब्रेंटुक्सिमैब, ठीक, ये किसको टारगेट कर रहा है? सी डी थर्टी को टारगेट कर रहा है। सी डी थर्टी जो है वो एक टी एफ एन रिसेप्टर का पार्ट है, ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर का पार्ट है। और ये कहाँ पाया जाता है, कहाँ एक्सप्रेस होता है? एक तो ट्यूमर सेल्स पे एक्सप्रेस होता है, मतलब जितने भी ट्यूमर सेल्स होंगे उन पे एक्सप्रेस होगा, और लिम्फोसाइट में एक बहुत कम पॉपुलेशन में कुछ कुछ लिम्फोसाइट जो हेल्दी इंडिविजुअल्स हैं उनमें भी ये सी डी थर्टी जो है एक्सप्रेस होता है। तो सी डी थर्टी जो है टी एफ एन रिसेप्टर का पार्ट है और जनरली ट्यूमर सेल्स पे एक्सप्रेस होता है। इसके अलावा ये जो है एच आई वी को भी टारगेट कर सकते हैं इससे जनरली, क्योंकि C D thirty tumour cells का पार्ट है तो ट्यूमर सेल्स को टारगेट करेगा ही। जो भी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी सी डी थर्टी को टारगेट करेंगे वो कैंसर सेल को ऑलरेडी टारगेट कर रहे हैं, ट्यूमर सेल को। लेकिन कई बार क्या होता है, एक कुछ अगर एच आई वी के केस में हम बात करें तो कुछ एच आई वी सेल्स जो होते हैं, जैसे टी सेल्स का सी डी फोर जो है वो आइडेंटिफाई करता है एच आई वी, ठीक, वो सी डी थर्टी को भी एक्सप्रेस कर रहे होते हैं। वो सेल क्या कर रहे होते हैं, सी डी थर्टी को भी एक्सप्रेस कर रहे होते हैं। तो सी डी थर्टी को एक्सप्रेस करने वाले मोनो आ, को आइडेंटिफाई करने वाले मोनोक्लोनल एंटीबॉडी जो होंगे वो एच आई वी को भी ट्रीट करने के काम आते हैं। तो बेसिकली ये जो C D thirty targeting monoclonal antibodies होंगे वो H I V as well as tumour दोनों को टारगेट करेंगे। तो इसका एग्जाम्पल क्या है, ब्रेंटुक्सी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी वेडोटिन, ठीक, तो ये इसका एग्जाम्पल हो जाएगा।